जय Hind friends, welcome back to my channel. तो आज का वीडियो लेके आऊँ मैं YLC के रिटन टेस्ट के रिगार्डिंग। इसके अंदर मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा, YLC आपको किस लिए हेल्पफुल है, YLC से क्या चीज़ें होती हैं, और ये स्पेशली फिलहाल ये जो रिटर्न वाला वीडियो ये S C and P C S L candidates के लिए। सो, पहली बात है, YLC का फुल फॉर्म है यंग लीडरशिप कोर्स। इस कोर्स के अंदर अगर, अगर आप पहुंचते हो तो इसमें आपको बेनिफिट मिलता है, 18 वीक्स की क्लासेस मिलती हैं आपको, कहाँ पे, ओटीए चेन्नई में करने का मौका मिलता है। तो आप चेन्नई के लिए आप पहुंचना है अगर ओटीए में, तो उसके लिए सिलेबस क्या है पहले वो आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप क्या पढ़ोगे, क्या चीज़ आती है YLC में। YLC की दिक्कत ये भी है कि YLC का अभी तक कोई मॉडल पेपर इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि वो, अ, रिटन टेस्ट लेते हैं और वो बुकलेट के ऊपर टेस्ट लेते हैं। जो आपकी बुकलेट्स होती हैं वहीं पर टेस्ट होगा और जैसे ही बुकलेट में आप भरते हैं और वो सबमिट हो जाता है। तो अभी तक किसी ने एग्जैक्टली देखा नहीं है इसको। किसी एस्पिरेंट ने मेरे को बताया जिन्होंने YLC दिया है, उसके ऊपर ही मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ एग्जैक्ट क्या चीज़ें हैं इसके अंदर, क्या-क्या चीज़ें आती हैं, कैसे आपने प्रिपेयर करना है, कितने मार्क्स की क्या चीज़ें होती हैं। देखिए, अगर YLC की बात मैं यहाँ पे करता हूँ तो YLC के अंदर आपके करंट अफेयर्स आते हैं, YLC के अंदर जीके आती हैं, YLC के अंदर मैथ्स आती हैं, YLC के अंदर जीएस में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, जनरल साइंस के अंदर रीजनिंग आती है आपकी एंड इंग्लिश आती है। सो ये जो डाउट्स हैं ये मैं आपको बता दूंगा। पर्सनल हमारा एक ग्रुप भी है S C and P C S L के लिए, अगर आपको वो ग्रुप भी ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में टेलीग्राम चैनल भी है अवेलेबल हमारे पास, जिसके ऊपर भी हम चीज़ें पोस्ट करते रहते हैं, करंट अफेयर्स की चीज़ें, आपके, अ, जो नॉर्मल इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं एसएसबी से रिगार्डिंग, सारी कुछ डाटा आपको मैक्सिमम चीज़ वहाँ पर मिल जाती हैं। सो, इसके लिए क्या होता है, जो WRITTEN EXAM बहुत लोग मेरे से रिंग करके पूछते हैं, सर, अ, एससीओ में एंड, अ, PCSL में क्या WRITTEN EXAMINATION है क्या? देखो भाई, WRITTEN EXAMINATION कोई भी नहीं है। आपके लिए एक YLC WRITTEN EXAMINATION का आपको ऑप्शन दिया जाता है। अगर आप इस रिटन में क्वालिफाई करते हैं तो आप आगे YLC के लिए जा सकते हो, जहां पे जैसे पहले आपकी पीडीपी कोर्सेज चलती थी, पर्सनालिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो वो चलती है एसी पंचमढ़ी में, ये उसका अपग्रेड वर्जन है YLC, ये चलती है ओटीए चेन्नई में। सारे आपको पहले जो भी बोर्ड्स में रह चुके हैं वो सारे फैकल्टीज़ वहाँ पे मिलते हैं। तो सारा जो आपका एम्बियंस होता है काफ़ी अच्छा एम्बियंस है। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि जितने लोग YLC में पहुँचोगे आपके लिए उतना बेहतर है। YLC में वैकेंसी के बारे में बात कर लेता हूँ, वैकेंसी कितनी है। एससीओ और मेडिकल NTR एंट्री जो होती है इसके लिए टोटल वैकेंसी है 50। जितने भी लोग रिटर्न क्वालिफाई करेंगे उसमें से उनका नाम मेरिट आता है पहले रिटर्न वालों का, और फिर उनको स्क्रीनिंग के लिए वहाँ पे बुलाया जाता है, कहाँ पे, ओटीए चेन्नई में। तो 50 लोग लिए जाते हैं एससी और मेडिकल NTR एंट्री से, और 50 लोग लिए जाते हैं PCSL एंट्री से।
सो, जो भी एस्पिरेंट है, जो भी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यही सजेशन होगा, क्योंकि आप अगर 18 वीक छूटते हो तो एक बात का अंदाज़ा याद रखना आप हमेशा मन में, यूनिट में रहोगे आपको काम करना पड़ेगा, पढ़ने का मौका आपको अपने टाइम मिलेगा, दिन में दो घंटे। पर वहाँ पे आपसे कुछ भी कराया जाए तो आपको आठ बजे से लेके डेढ़ बजे तक कोई नहीं छेड़ने वाला। ये टाइम एकदम गोल्डन टाइम मिल जाता है आपको वहाँ पे। ड्यूटी वगैरह भी नहीं है आपकी वहाँ पे, लाइन संतरी वगैरह ही बस देते हैं, तो आपके लिए पढ़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम। सो इसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। थोड़ी सी तैयारी है, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, थोड़ी तैयारी करें काम हो जाएगा। एग्ज़ाम की बात करूं मैं तो एग्ज़ाम इसके भी साल में दो बार होते हैं, टू टाइम्स। YLC दो बार चलती है, अब की बार YLC चलने वाली है। YLC एट के लिए एग्ज़ाम जो लिखेंगे YLC zero eight के लिए लिखेंगे। इसी कैंडिडेट क्या होता है उनके साथ, जो एसीसी के लिए वो एग्ज़ाम लिखते हैं उसके ऊपर ही उनकी मेरिट आती है। लोग कहते हैं 500 तक पहले उनका जो लेटर था उसमें सर्कुलेशन के हिसाब से 500 लिया जाता है, बट आजकल 853, 854 कैंडिडेट्स को कॉल अप करते हैं, वो कितनी वैकेंसीज के लिए, 100 सीट के लिए। तो उसके हिसाब से आपका जो कंपटीशन है बहुत कम है। इस बार 72 कैंडिडेट्स से सिर्फ YLC के लिए एससीओ और मेडिकल NTR एंट्री एंट्री से, और तो ये काफ़ी ईजी है आपके लिए। आराम से आप 18 वीक का बेहतरीन समय वहाँ बिता सकते हो और बहुत कुछ सीख सकते हो जो कि आप यूनिट में पॉसिबल नहीं है। तो एग्ज़ाम दो बार होते हैं, अभी होगी YLC zero eight और एग्ज़ाम का जो टाइम है वो किस टाइम पे, ड्यूरेशन क्या है इसका, ड्यूरेशन बता देता हूँ मैं आपको। एसीसी एग्ज़ाम के ये चार या पाँच दिन के बाद होती है, तो अब की बार एसीसी एग्ज़ाम है फरवरी एक को, तो I hope आपकी YLC होगी पाँच या छः फरवरी तक आपकी YLC की डेट आ जाएंगी। मेरे पास लेटर्स नहीं आया अभी तक, इसलिए मैं आपको फाइनल कंफर्मेशन नहीं दे रहा हूँ, बट पाँच से छः के बीच में आपकी YLC होनी है S C O, P C S L and medical N T R entry वालों के लिए। सो ये है आपका एग्ज़ाम का जो सिलेबस था। सिलेबस यहाँ पे, सिलेबस बहुत स्टैंडर्ड लेवल भी नहीं बोलूँगा, बिलो स्टैंडर्ड नहीं बोलूँगा, एक एवरेज लेवल के क्वेश्चंस आते हैं आपके। सो अगर आप थोड़ा सा पढ़ाई करते हो तो कर सकते हो। इसके लिए अगर आपको नोट्स चाहिए तो नोट्स हमारे पास यहाँ अवेलेबल हैं, इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके नोट्स परचेस कर सकते हैं, जो भी डिटेल्स है वो जान सकते हैं। और आप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा हमारे S U P C S L group का, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके अपनी खुद की भी तैयारी खुद से कर सकते हैं। But I will recommend you कि अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो, because दो महीने आपके पास, टू मंथ्स ओनली। और जो भी इसके रिगार्डिंग नए इन्फॉर्मेशन होंगे, नई चीज़ें होंगी, वो मैं पक्का आप लोगों के साथ शेयर करूंगा नए वीडियोस लेके आके भी। बट अभी तक के लिए फ़िलहाल अपनी तैयारी आप इससे स्टार्ट करिए। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो जो पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को पक्का लाइक करके प्यार दें और ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, उनको भी चीज़ों के बारे में पता चले और उनकी भी हेल्प हो। So once again if you like this video please like subscribe my channel. Thanks for watching this video. जय हिंद।